आज मैं शेयर कर रही हूँ सूजी से बने टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जिसे बनाने में आपको बहुत मज़ा आएगा और देखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में भी उतना ही टेस्टी लगेगा। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एक मिक्सर जार में मैं यहाँ डालूँगी डेढ़ कप के करीब सूजी। आप यहाँ मोटी या पतली किसी भी तरीके का सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास कप नहीं है तो घर में किसी भी कटोरी या गिलास से सारे मेज़रमेंट को नाप सकते हैं। अब डेढ़ कप सूजी के लिए यहाँ एक कप दही ले रही हूँ। आप इस रेसिपी में खट्टे दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं यहाँ आधा कप के करीब पानी डाल रही हूँ। कोशिश कीजिएगा कि सारे कटोरी मतलब सारी मेज़रमेंट किसी कटोरी या कप से ही करें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच के करीब नमक। ढक्कन लगा के एकदम स्मूथ से बैटर बना के हम इसका रेडी कर लेंगे। अब बैटर को मैं निकाल लूँगी एक बाउल में और इसे निकालने के बाद ढक के छोड़ देंगे हम दस मिनट के लिए, ताकि सूजी अच्छे तरीके से फूल जाए। जब सूजी फूल जाता है तो नाश्ता काफ़ी मतलब सॉफ्ट बनता है। मिनट के बाद इस बैटर में हम डालेंगे एक चम्मच के करीब तेल और इस स्टेज पे अभी आप कुछ भी मत डालिएगा, बस एक चम्मच के करीब तेल डाल के इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिएगा। अब एक बार आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख लें, आप बैटर इसी तरीके से फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का बना के रेडी कर लीजिएगा। अब मैं यहाँ ले रही हूँ पाँच कटोरी और पाँच कटोरी में सबसे पहले एक एक करछी मैं यहाँ बैटर डाल रही हूँ। आप घर में कोई भी आपके पास कटोरी हो, बड़ा छोटा कोई भी कटोरी ले सकते हैं, लेकिन सेम करछी से आप बैटर को डालें। तो देखिए सारे कटोरी में मैं डेढ़ डेढ़ करछी बैटर डाली हूँ ताकि बैटर एक एक बराबर जाए हमारी कटोरियों में। अब सारे कटोरी को हटा लेंगे और बस एक कटोरी रख लेंगे और इसमें मैं डालूँगी एक पिंच के करीब बेकिंग सोडा। इससे ज़्यादा बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल मत कीजिएगा, बस एक ही कटोरी में डालिएगा और इसे मिक्स कर लेंगे। अभी बाकी कटोरियों में बेकिंग सोडा मत डालिएगा। इसे मिक्स करने के बाद अब देखिए मैं इस तरीके का एक बर्तन ले रही हूँ और इसमें सबसे पहले तेल लगा के अच्छे तरीके से इसे ग्रीस कर लीजिएगा। जिस कटोरी में हम बेकिंग सोडा डाले हुए थे उस कटोरी वाला बैटर इस बर्तन में डाल देंगे और इसे चारों तरफ अच्छे तरीके से फैला देंगे। थोड़ा सा फैलने में दिक्कत होता है क्योंकि तेल होता है तो अच्छे तरीके से ये फैल जाएगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। अब कढ़ाई में डालेंगे दो कप के करीब पानी। इस तरीके से एक स्टैंड रख देंगे। आपके पास स्टैंड नहीं है तो कोई भी कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके ऊपर हम इस बर्तन को रख देंगे और इसे ढक के हाई फ्लेम पे बस दो मिनट के लिए स्टीम करेंगे। इससे ज़्यादा आप बिल्कुल भी इसे मत पकाइएगा, बस घड़ी देख के दो मिनट के लिए। जब ये तक ये स्टीम हो रहा है तब तक मैं दूसरी कटोरी ले रही हूँ और इसमें मैं डालूंगी तीन चम्मच के करीब हरा धनिया चटनी। सॉरी वो वीडियो मेरा शूट नहीं हो पाया, लेकिन देखिए मैं यहाँ हरा धनिया का चटनी डाली हूँ। तीन चम्मच के करीब हरा धनिया और पुदीना वाला जो सैंडविच में चटनी बनता है ना, बस वही बना के डाली हूँ। अब इसमें भी डाल देंगे एक पिंच के करीब बेकिंग सोडा और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। जब तक वो स्टीम हो रहा है तब तक इस कटोरी को बना के आप रेडी कर लें। दो मिनट के बाद देखिए ये बिल्कुल अच्छे तरीके से सेट हो चुका है, हाथ में बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। तो बस हरा धनिया वाला चटनी वाले बैटर को इसमें डाल देंगे और अच्छे तरीके से इसे चारों तरफ फैला देना है।
चारों तरफ बैटर को अच्छे तरीके से फैलाइएगा ताकि हमारी लेयर अच्छे तरीके से बने। और इस तरीके से फैलाने के बाद इसे हम फिर से ढक के दो मिनट के लिए फिर से पकाएंगे। तो सभी को पकाने में गैस का फ्लेम हाई रखिएगा ताकि पानी में अच्छे तरीके से उबाल आ जाए। और पानी को भी ध्यान में रखिएगा, अगर पानी कम हो तो पानी आप डाल सकते हैं। देखिए दो मिनट के बाद ये भी अच्छे तरीके से सेट हो चुका है। और इसके ऊपर मैं डाल दूँगी तीसरी कटोरी। इसमें भी एक पिंच करीब बेकिंग सोडा डाल के मैं डाल दी हूँ। इसमें कोई भी फ्लेवर नहीं डाली हूँ, बस इसी तरीके से इसे मतलब सिंपल रखी हूँ। इस तरीके से डालने के बाद इसे भी चारों तरफ अच्छे तरीके से फैला देंगे और इसे भी ढक के अब दो से तीन तीन मिनट के लिए हम इसे स्टीम कर लेंगे। अब ये चौथी कटोरी ले रही हूँ जिसमें डालूंगी आधा छोटा चम्मच के करीब लाल मिर्च। ये कश्मीरी लाल मिर्च है जो कि खाने में थोड़ा कम तीता होता है। अब डाल दूंगी भुना हुआ जीरा पाउडर या फिर आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं। एक छोटा चम्मच के करीब डाल रही हूँ रेड चिली सॉस। आप चाहें तो यहाँ टमाटो केचप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक पिंच के करीब डाल देंगे बेकिंग सोडा और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। जैसे जैसे आप इसका इसको मिक्स करते जाइएगा इसका कलर इस तरीके से हो जाएगा। हमारा मसाला वाला बैटर बनकर रेडी हो चुका है। आप चाहें तो इसमें और भी मसाले डाल सकते हैं। अब देखिए ये भी लेयर अच्छे तरीके से पक चुका है, हाथ में बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। तो इस मसाले वाले बैटर को हम इसमें डाल देंगे और इसको भी अच्छे तरीके से फैला देंगे चारों तरफ। बहुत सिंपल है इस नाश्ते को बनाना और बनाने में भी आपको बहुत मज़ा आएगा। तो देखिए इस तरीके से चारों तरफ फैला दीजिएगा और फैलाने के बाद इसे हम ढक देंगे और इसे इस स्टीम करना होगा हमें करीबन तीन से चार मिनट के लिए, क्योंकि लेयर बढ़ती जा रही है तो स्टीम करने में भी थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो इसे ढक के हम चार मिनट के लिए देखिए स्टीम कर लिए हैं और बिल्कुल भी हाथ में नहीं चिपक रहा है। अब ये हम डालेंगे लास्ट वाला बैटर। इसमें भी मैं कुछ भी नहीं डाली हूँ, बस एक पिंचे कड़ी बेकिंग सोडा डाली हूँ और इसको भी मैं सिंपल रखी हूँ। और चारों तरफ इस तरीके से लेयर लगा के अब हम इसे स्टीम करेंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट में बिल्कुल अच्छे तरीके से पक जाएगा। तो इसके ढक्कन को हटाने के बाद किसी भी टूथपिक से आप चेक कर लीजिए ताकि ये पका है कि नहीं। तो देखिए जब टूथपिक क्लीन निकले तब आप समझ जाइएगा कि बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका है। इसे निकालने के बाद आप पाँच मिनट के लिए पंखे के हवा में ज़रूर रखिएगा, इसे इसको निकालना बहुत आसान हो जाता है। देखिए पाँच मिनट के बाद ये अपने आप ही लेयर को छोड़ देता है। चाकू की मदद से इस तरीके से इसके किनारों को स्क्रैच कर लेंगे और स्क्रैच करने के बाद जैसे ही आप इसे पलट के थोड़ा सा टैप कीजिएगा बहुत आसानी तरीके से ये निकल जाता है। तो देखिए कितना स्पॉन्जी बना है ये नाश्ता और देखिए इसकी लेयर मैं दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से तो थोड़ा गड़बड़ हो गया है, लेकिन इस तरीके से देखिए चारों तरफ से मतलब सभी तरीके से बहुत अच्छा सा इसका लेयर आ गया है। तो चलिए अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो आपको जिस भी तरीके से कट करना है, लंबा या फिर स्क्वायर शेप या फिर जिस भी तरीके से आपको पसंद हो उस तरीके से आप इसे काट सकते हैं। तो देखिए मैं इसे छोटे-छोटे से पीसेस काट के रेडी की हूँ और देखिए कितना स्पॉन्जी बना है, कितना सॉफ्ट बना है। तो इस तरीके से मैं इस नाश्ते को बनाई हूँ। अब इसे सर्व कर लीजिए। अब आप चाहे तो इसके ऊपर तड़का का पानी डाल सकते हैं। जो मीठी वाली तड़का की रेसिपी मैं आगे बताई थी एक बार, उस तरीके से बना के इसमें डाल सकते हैं। तो रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।